Hello everyone, welcome back to my channel. प्यारे बच्चों, आज क्लास नाइन का सब्जेक्ट साइंस का चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है हमारे आसपास के पदार्थ, मैटर इन आवर सराउंडिंग्स। इस पाठ के अंतर्गत भाग दो हम देखेंगे बच्चों। भाग दो के अंतर्गत आपको पढ़ाया जाएगा पदार्थ की अवस्थाएँ। भाग संख्या एक आप पढ़ चुके हैं, तो आशा है आपको समझ में आया होगा अच्छी तरह से। यदि नहीं आया होगा तो हमारे कमेंट बॉक्स में आप बिल्कुल अपनी शिकायत को कमेंट कर सकते हैं। तो आइए हम आज के टॉपिक पदार्थ की अवस्था की ओर बढ़ते हैं। तो पदार्थ की बच्चों कुल तीन अवस्थाएँ होती हैं मुख्य। पदार्थ की कुल तीन मुख्य अवस्थाएँ होती हैं। नंबर एक ठोस, नंबर दो द्रव, नंबर तीन गैस। इन तीन अवस्थाओं में अब हम आइए आपको पहले ठोस के बारे में बताते हैं। इसको हम अंग्रेजी में सॉलिड कहते हैं। ऐसे पदार्थ जिनका आयतन व आकार निश्चित होता है वह ठोस कहलाते हैं। ऐसे पदार्थ जिनका आयतन व आकार निश्चित होता है बच्चों, वह ठोस कहलाता है। अब आइए ठोस से संबंधित कुछ निम्नलिखित बिंदु आपको बता रहे हैं, जिसे आप देखेंगे पढ़ेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि ठोस वस्तुएं क्या होती हैं। तो पहला इसका महत्वपूर्ण जो बिंदु है, ठोस का आकार निश्चित होता है। जो ठोस वस्तुएं होती हैं उनके आकार निश्चित होते हैं। नंबर दो, ठोस की बीमाएँ, जिसे हम बच्चों साइड्स कहते हैं, ठोस की बीमाएँ निश्चित होती हैं। इनके आकार भी निश्चित होते हैं, इनकी बीमाएँ भी निश्चित होती हैं। नंबर तीन, ठोस कठोर होता है। नंबर चार, ठोस असंपीड्य होता है, अर्थात ठोस को दबाव डालकर इसके आकार को नहीं बदल सकते। ठोस को यदि हम दबाव डालें तो इसके आकार में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अंतिम है पांचवा, पांचवा पॉइंट इसका है, ठोस का आयतन निश्चित होता है। तो ये पांच महत्वपूर्ण पॉइंट है बच्चों, इन्हें आप लर्न कर लीजिए। आइए इसके उदाहरण देखते हैं। मेज, ईंट इत्यादि और भी वस्तुएं ठोस के अंतर्गत आती हैं। तो आइए आपको एक चित्र की सहायता से हम समझाने का प्रयास करते हैं। तो जो चित्र आपको देखिए स्क्रीन पर दिख रहा है, इसमें बच्चों देखिए कि ठोस, ठोस के अणु कितने पास पास हैं।
ठोस के जो अणु दिए हैं वो बहुत पास पास होते हैं, इनमें बहुत कम स्थान होता है इनके अणुओं के बीच। तो ठोस के बाद अब आइए हम द्रव देखते हैं, जिसे अंग्रेजी में लिक्विड कहते हैं। ऐसे पदार्थ जिनका आयतन निश्चित होता है लेकिन आकार निश्चित नहीं होता, उसे द्रव कहते हैं। आइए फिर से एक बार देखते हैं। ऐसे पदार्थ जिनका आयतन निश्चित होता है लेकिन आकार निश्चित नहीं होता, उसे द्रव कहते हैं बच्चों। ठीक, अब देखते हैं द्रव से भी संबंधित जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं, जिसे आप जान करके आसानी से पहचान कर पाएंगे कि द्रव क्या होता है। तो पहला पॉइंट इसका है, द्रव का आकार निश्चित नहीं होता। द्रव का आकार निश्चित नहीं होता, अर्थात हम कह सकते हैं कि द्रव का आकार अनिश्चित होता है। नंबर दो, द्रव की विमाएँ, जो द्रव की विमाएँ होती हैं वो अनिश्चित होती हैं। नंबर तीन, द्रव में बहाव होता है। बहाव का मतलब यदि हम द्रव को छोड़ दें या किसी पात्र में कोई छिद्र है तो द्रव आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा सकते हैं। नंबर चार, द्रव में कम संपीड़न होता है क्योंकि द्रव पदार्थ क्योंकि द्रव पदार्थ में ठोस की अपेक्षा अधिक जगह होता है, अतः इसे दबाव डालकर संपीड़ित किया जा सकता है। अभी हम आपको एक चित्र दिखा रहे हैं बच्चों स्क्रीन पर। आप देखेंगे कि ठोस में जो जो ठोस के कण होते हैं उनकी तुलना में जो द्रव के कण होते हैं कुछ दूरी पर होते हैं। ठोस की तुलना में इन द्रव के जो कण होते हैं ये दूर दूर होते हैं, इसलिए इसमें संपीड़न संपीड़न हो सकता है। आइए पांचवी पॉइंट को देखते हैं। द्रव का आयतन निश्चित होता है। द्रव का आयतन निश्चित होता है। उदाहरण देखते हैं, जैसे पानी हुआ, दूध हुआ, जितने भी तरल पदार्थ हैं सभी द्रव के अंतर्गत आते हैं। आइए स्क्रीन पर देखिए, एक चित्र दिया गया है और इस चित्र में देखिए, अभी आपने देखा था कि ठोस ठोस के जो अणु थे काफ़ी पास पास थे, लेकिन उसकी तुलना में द्रव के जो अणु हैं वो दूर दूर हैं। ओके, तो आप ठोस और द्रव ये दोनों आसानी से समझ चुके होंगे। अब आइए हम आपको गैस की ओर ले चलते हैं और गैस गैस के बारे में बताते हैं कि गैस क्या होते हैं, गैस के महत्वपूर्ण बिंदु कौन-कौन से हैं। तो आइए गैस की परिभाषा देखते हैं बच्चों। ऐसे पदार्थ जिनका आयतन व आकार दोनों अनिश्चित होता है, गैस कहलाते हैं। गैस से संबंधित कुछ निम्नलिखित बिंदु इस प्रकार हैं बच्चों। नंबर एक, गैस का आकार अनिश्चित होता है। नंबर दो, गैस की बीमाएँ अनिश्चित होती हैं। नंबर तीन, गैस में बहाव होता है। नंबर चार, गैसें अधिक संपीड्य होती हैं। गैसें अधिक संपीड्य होती हैं। संपीड़न के बारे में बच्चों आपको बताया हमने अभी कि संपीड़न मतलब होता है दबाव डालना। गैस को यदि दबाव डाला जाएगा, क्योंकि गैस के अंदर जो अणु होते हैं उनमें डिस्टेंस अधिक होती है। सॉलिड और लिक्विड की अगर कंपैरिजन करें तो इन दोनों की तुलना में जो गैस के अणु होते हैं वो दूर दूर होते हैं, और जब कण दूर दूर रहेंगे तो संपीड़न की संभावना होगी, क्योंकि बच्चों गैस के कणों के बीच सबसे अधिक स्थान होता है, इसलिए इनमें संपीड़न होता है, दबाव डाला जा सकता है। इसे हम चित्र की सहायता से आपको बताएंगे आगे। पांचवा पॉइंट देखते हैं इसका, गैस का आयतन अनिश्चित होता है। आप उदाहरण देख लेते हैं इसका, ऑक्सीजन, मीथेन और भी इसके सिवा और भी गैसें होती हैं बच्चों। तो आइए इसका भी हम चित्र देख लेते हैं स्क्रीन पर। देखिए ये चित्र है और इस चित्र में आप देख पा रहे हैं कि गैस के जो कण हैं इनके बीच इनके बीच अधिक रिक्त स्थान है ठोस और द्रव की तुलना में। अब आप समझ गए होंगे कि तीनों में अंतर क्या है और तीनों में समानता क्या है। अब आइए हम तीनों को, ठोस, द्रव, गैस, तीनों को हम एक ही चित्र की सहायता से दिखा रहे हैं। एक ही साथ तीनों के चित्र स्क्रीन पर है। देखिए अब आप तीनों को समझ पाएंगे आसानी से कि तीनों में समानता क्या है, तीनों में भिन्नता क्या है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठोस के जो कण हैं, ठोस पदार्थ के जो अणु हैं, उनके कणों में रिक्त स्थान नहीं है। द्रव के जो कण हैं, ठोस की तुलना में कुछ अधिक रिक्त स्थान उनमें है, जबकि गैस में देखते हैं आप, गैस में आप देख पा रहे हैं कि ठोस द्रव की तुलना में गैस में सबसे अधिक रिक्त स्थान है। तो आशा है आप ठोस, द्रव और गैस इन तीनों बिंदुओं को आसानी से समझ चुके होंगे बच्चों।